हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल देखा होगा कि यानी कि लोकसभा चुनाव के 2019 में इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन ऐसे ये क्वेश्चन हैं जो पेपर में आने की संभावना 100% हो, क्योंकि आपके इधर जो पेपर हैं कह सकते हैं इलेक्शन के कारण सभी पेपर को अभी कह सकते हैं रोका गया है, लेकिन जैसे इलेक्शन खत्म होगा वैसे सभी पेपर यानी कि एक से दो महीने के अंदर सभी पेपर खत्म हो जाएंगे। तो ये जो 25 क्वेश्चन होगा, इस 25 क्वेश्चन में से अगर आपने पढ़ा होगा तो कम से कम 4 से 5 क्वेश्चन आपको डायरेक्टली आपको यानी कि पता चल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन तो आपको ऐसे ही नॉर्मली पता होगा। तो देखते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन 25 के सही होते हैं। 25 में से जितने सही होंगे, 25 में से अगर किसी का 20 सही हो गया तो जान लीजिए उसको इलेक्शन के बारे में सभी पॉइंट क्लियर है। और अगर किसी का 20 से यानी कि प्लस है तो जान लीजिए उसको तो भाई कोई रोक नहीं सकता, चाहे वो जीएस का हो, यानी कि एकदम उसका यानी कि कंफर्टेबल है कह सकते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। पहला क्वेश्चन ये है कि वर्ष 2019 में लोकसभा के कौन से नंबर का आम चुनाव हो रहा है, यानी कि जैसे होता ना कि जैसे 18वीं लोकसभा, 19वीं लोकसभा या 17वीं लोकसभा या 16वीं लोकसभा, तो ये जो होगा यानी कि कह सकते हैं कि 17वीं लोकसभा का यानी कि ये चुनाव हो रहा है। जैसे अगर पूछा जाए कि प्रधानमंत्री जी जो यानी कि आपके नरेंद्र मोदी जी हैं वो कौन से यानी कि नंबर के प्रधानमंत्री थे, तो वो 16वें नंबर के थे। अब इस समय अगर बात किया जाए कि यानी कि ये आपका 17वें नंबर का चुनाव हो रहा है, जिसका कार्यकाल कहाँ से होगा, 2019 से लेकर 2024 यानी कि अगले नेक्स्ट पीरियड तक ये होगा। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं आज के दूसरे नंबर क्वेश्चन पे। दूसरा नंबर क्वेश्चन ये है कि अब की बार लोकसभा का चुनाव कितने चरणों में होगा यानी कि संपन्न हुआ है, 5, 6, 8, 7। तो इसका आंसर होगा जो आपका 7 चरणों में ये चुनाव हुआ है। अब बात करेंगे अभी कि कौन यानी कि जो पहला चरण कब हुआ था, दूसरा कब हुआ था, लास्ट कब हुआ था, सारा आपको देखिए जितने आपके दिमाग में यानी कि चुनाव से क्वेश्चन आ रहे होंगे सारे क्वेश्चन को मैं यहाँ पे 25 क्वेश्चन में एडजस्ट किया हूँ। तो आपको एक एक क्वेश्चन को ऐसे सेट किया गया कि जिससे आपके दिमाग में सेट हो जाए। तो इसका होगा यानी कि क्वेश्चन ये था कि अब की बार लोकसभा का चुनाव कितने चरणों में संपन्न हुआ, तो 7 चरणों में संपन्न हुआ है। आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन पे। तीसरा नंबर क्वेश्चन ये है कि भारत में चुनाव के कारण आदर्श आचार संहिता कब से लागू किया गया। ये आदर्श आचार संहिता क्यों लागू किया है, क्योंकि जिससे यानी कि कह सकते हैं कि जो चुनाव हो वो शांतिमय तरीके से वो पूरा हो जाए। और जो लोग चाहे होते हैं ना कि कुछ लोग यानी कि पैसे के बल पे या बल यानी कि अपने दम के ऊपर यानी कि लोगों को भड़काते हैं कि तुम वोट देने जाओगे तो ये कर देंगे उस तरह, तो यानी कि जो चुनाव आयोग होता है तो एक ऐसा नियम लगाता है कि ये सभी के ऊपर लागू होता है कि उसमें अगर कोई भी अपने आप को दबंगई यानी कि मानता है या बनता है तो कह सकते हैं उसके ऊपर कार्रवाई होता है। तो ये कह सकते हैं कि चुनाव से पहले लागू हो जाता है और जब तक चुनाव खत्म नहीं होता तब तक लागू रहता है। तो ये कब से लागू हुआ ये आपको बताना, 10 मार्च, 14 मार्च, 11 अप्रैल या 10 अप्रैल। तो इसका आंसर होगा 10 मार्च से कह सकते हैं कि 10 मार्च 2019 से पूरे भारत में कह सकते हैं कि आदर्श आचार संहिता लागू हुआ। अगर आपको आदर्श आचार संहिता के बारे में पूरा अगर डिटेल आपको चाहिए तो आप जो KLD CLASSES का कह सकते हैं कि यानी कि प्लेलिस्ट है कह सकते हैं, उसमें आप जाके वहाँ पे आदर्श आचार संहिता देख सकते हैं। पहला ही वीडियो हमारा आदर्श आचार संहिता पे ही बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं आज के चौथे नंबर क्वेश्चन पे।
चौथा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन। क्वेश्चन है कि लोकसभा चुनाव के पहले चरण का चुनाव किस दिन हुआ था? जैसे आपके अभी आया ना कि कितने चरणों में चुनाव संपन्न हुआ, तो सात चरणों में। अब पहला चरण कब से हुआ ये आपको बताना है, बारह अप्रैल, दस अप्रैल, ग्यारह अप्रैल या पंद्रह अप्रैल। इसका जो आंसर होगा यानी कह सकते हैं कि ग्यारह अप्रैल को, यानी कि ग्यारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को पहला कह सकते हैं कि चरण की शुरुआत हुआ। और लास्ट आपका कब हुआ बताइए, लास्ट का कब होगा? तो लास्ट का अभी इसके बाद आ ही गया क्वेश्चन, देखिएगा क्वेश्चन पाँच नंबर उसी पे है। क्वेश्चन ये है कि लोकसभा चुनाव का अंतिम चरण का चुनाव किस दिन संपन्न हुआ? 20 मई, 12 मई, 19 मई, 8 मई। तो देखिए आज आपका 19 मई है, तो कह सकते हैं कि आज लास्ट आपका चुनाव कह सकते हैं कि जैसे आपका इधर गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया, ये सब जो क्षेत्र है यहाँ पे आज आपके चुनाव है। तो यानी ये कह सकते हैं कि 11 अप्रैल से शुरू हुआ और आपका कब तक 19 मई तक ये चुनाव यानी कि चला है, सात चरणों में ये चले हैं। आगे बढ़ते हैं आज के छठे नंबर क्वेश्चन पे। छठा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। क्वेश्चन ये है कि इस बार लोकसभा चुनाव कितने सीटों के लिए कराया जा रहा है? 540, 542, 550, 543, बताइए कितने सीटों पे? तो 543 सीटों पे लोकसभा के चुनाव। देखिए अगर मैं बात करूं कि लोकसभा में अधिकतम कितने सीट है तो यानी कि पाँच सौ बावन हो सकते हैं, लेकिन इस समय अगर बात करूं तो यानी कह सकते हैं कि आपके यानी कि पांच सीटें वहां पे खाली हैं, सब समझ सकते हैं, यानी कि पाँच सौ बावन में से पांच खाली हैं और दो का तो आपको पता है कि दो यानी कि राष्ट्रपति जो होता है यानी कि एंग्लो इंडियन का चुनाव करता है, तो पाँच सौ तिरालीस पे आपके ये लोकसभा के चुनाव होते हैं, जिसमें यानी कह सकते हैं कि जनता जो है प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट कह सकते हैं कि इलेक्शन करती है, चुनाव करती है यानी कि अपने कैंडिडेट का। तो ये था हमारा छठा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं आज के सातवें नंबर क्वेश्चन पे। सातवां नंबर क्वेश्चन ये है कि लोकसभा सदन में किसी पार्टी को प्रधानमंत्री बनने के लिए कितने सीटें अनिवार्य। जैसे मान लीजिए आप सोचते होंगे कि बीजेपी के यानी कि दोबारा यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने तो उनको कितनी सीटें चाहिए, या अगर आप सोचते हैं कि राहुल गांधी जी प्रधानमंत्री तो उनको कितने सीटें चाहिए, ये आपको बताना है। एक सौ बहत्तर, तीन सौ, दो सौ बहत्तर, दो सौ अस्सी। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर कह सकते हैं अगर सी की मैं बात करूं, या ऐसा कह सकते हैं कि दो सौ बहत्तर जो कह सकते हैं कि सीटें आपको लाना, क्योंकि देखिए पाँच सौ तिरालीस है यानी कि अधिकतम यानी कि उतना के लिए चुनाव हो रहा, तो पाँच सौ तिरालीस का आधा करेंगे तो लगभग दो सौ बहत्तर आएगा, क्योंकि एक तो अधिक होना चाहिए, यानी कि आधे से एक सीट अधिक अगर आप लाते हैं तब आपका यानी कि अपने यानी अपने पार्टी का आप प्रधानमंत्री बना सकते हैं। तो दो सौ बहत्तर सीटें आपको लाना ही होगा। अगर आप तीन सौ लाएंगे, चार सौ लाएंगे तो वो आपकी बात है, यानी होता ना पूर्ण बहुमत कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आज के आठवें नंबर क्वेश्चन पे। आठवां नंबर ये है कि भारत में लोकसभा चुनाव के साथ साथ कितने राज्यों में विधानसभा के चुनाव है। देखिए आपने ये भी सुना होगा कि यहाँ पे यानी कह सकते हैं कि विधानसभा के भी चुनाव, यानी कि जैसे यहाँ पे हम लोग क्या होगा, पूरे भारत के लोग क्या चुन रहे हैं, एक यानी कि आपका प्रधानमंत्री चुन रहे हैं, और कई राज्यों में कह सकते हैं कि वहाँ पे यानी कि मुख्यमंत्री का भी चुनाव है, ऐसा कह सकते हैं। तो कितने राज्यों में ये आपको बताना है, दो, चार, तीन, पाँच। तो इसका जो होगा यानी कि चार राज्यों में कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव के साथ साथ विधानसभा के भी चुनाव हो रहे हैं। अब कौन कौन से राज्य होंगे तो इसके बाद आपका क्वेश्चन आ ही गया है। तो नौवां क्वेश्चन उसी पे है। क्वेश्चन ये है कि भारत के किस राज्य में लोकसभा चुनाव के साथ साथ राज्यों में विधानसभा के भी चुनाव थे, यानी कि थे या है कह सकते हैं, ये भी कह सकते हैं।
आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम, और लास्ट में दिया है कि उपरोक्त सभी। इसका जो सही होगा उपरोक्त सभी, यानी कि चार जो राज्य दिए हैं, चाहे आंध्र प्रदेश हो, उड़ीसा हो या अरुणाचल प्रदेश हो या सिक्किम, इन चारों राज्यों में लोकसभा के चुनाव तो पूरे भारत में थे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, यानी कि इस राज्य में भी लोकसभा के चुनाव और लोकसभा के साथ साथ यहाँ पे कह सकते हैं कि विधानसभा यानी कि मुख्यमंत्रियों का भी चुनाव हुआ है, कह सकते हैं संपन्न हुआ है। इसका जो सही होगा यानी कि उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं आज के दसवें नंबर। अब देखिए यहाँ पे आ गया कि जो सात चरण में संपन्न हुआ चुनाव उसके ऊपर क्वेश्चन है। देखिए थोड़ा सा कटेगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं इसको एडजस्ट करने की कोशिश करूँ। देखिए आ गया क्वेश्चन है कि 2019 लोकसभा का चुनाव सात चरणों में संपन्न हुआ जो इस प्रकार है, यानी कि आपको ये बताना कि इसमें से कौन सा जो है वो सही है। 11 अप्रैल, एपी का मतलब अप्रैल होगा और एम ए वाई का मतलब मई होगा। देखिए 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, 23 अप्रैल, 29 अप्रैल, 6 मई, 12 मई या 18 मई। अब बताइए कौन सा सही होगा। 12 अप्रैल, 19 अप्रैल, 25 अप्रैल, 29 अप्रैल, 6 मई, 12 मई, 18 मई। 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, 23 अप्रैल, 29 अप्रैल, 6 मई, 12 मई और लास्ट में दिया है कि 19 मई और लास्ट में दिया है कह सकते हैं कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही होगा कह सकते हैं कि लास्ट वाला यानी कि जो तीसरे नंबर का ऑप्शन है वो सही होगा। यानी पहला चरण 11 अप्रैल, दूसरा आपका 18 अप्रैल, तीसरा जो आपका चरण हुआ है 23 अप्रैल, चौथा जो हुआ आपका चौथे नंबर का कह सकते हैं 29 अप्रैल, पांचवा जो हुआ वो कह सकते हैं आपका 6 मई को और सात यानी कि छठा जो कह सकते हैं वो आपका यानी कि कह सकते हैं कि 12 मई को और लास्ट वाला जो आपका यानी कि 19 कह सकते हैं कि आपको मई को ये संपन्न हुआ है। आगे बढ़ते हैं आज के कह सकते हैं कि 11 नंबर क्वेश्चन पे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन ये है कि लोकसभा चुनाव में प्रत्येक प्रत्याशी को कितने लाख रुपए यानी कि रुपए प्रचार में खर्च करने की अनुमति थी, यानी कि जो आपका निर्वाचन आयोग है वो एक लिमिट रखता है कि आपको यानी कि एक कैंडिडेट को इतने रुपए ही खर्च करने हैं, उससे अधिक आप खर्च करेंगे तो आपके ऊपर कार्रवाई यानी कि कह सकते हैं कि आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। 20 लाख रुपए, 50 लाख रुपए, 70 लाख रुपए या 1 करोड़ रुपए। इसका जो सही होगा 70 लाख रुपए प्रत्येक यानी कि प्रत्येक कैंडिडेट को यानी कि अपने चुनाव क्षेत्र में खर्च करने की अनुमति होती है। इससे अधिक खर्च करेंगे तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकता है या आपको प्रतिबंधित कर दिया या कुछ भी आपके ऊपर वो चुनाव आयोग के ऊपर वो निर्भर करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के बारह नंबर क्वेश्चन पे। बारह नंबर क्वेश्चन है कि इस बार लोकसभा के चुनाव में कितने सीटों के लिए ईवीएम यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट मशीन से चुनाव कराया जाए। देखिए पहले होता था कि ईवीएम से होता था तो लोग कहते हैं यार ईवीएम को हैक कर लिया गया, यानी कि होता ना कि अपने बस में कर लिया जिसको चाहते हो उसको वोट। लेकिन आपकी जो इलेक्शन कमीशन है कह सकते हैं कि आपकी ईवीएम के साथ साथ वीवीपैट मशीन भी यानी कि उसको ऐड किया। अगर जो दोस्तों ने यानी कह सकते हैं कि अब की बार वोट दिए होंगे उनको ईवीएम भी मशीन देखने को मिला होगा और वीवीपैट भी देखने को मिला। तो कितने सीटों के लिए ईवीएम और वीवीपैट मशीन दोनों को एक साथ करा के कह सकते हैं कितने सीटों के लिए चुनाव कराए, तीन सौ, दो सौ बहत्तर सीट, पाँच सौ पैंतालीस सीट या पाँच सौ तिरालीस। तो कह सकते हैं कि अब की बार पूरे भारत में कह सकते हैं कि जितने भी सीटों के लिए चुनाव हुए सभी के लिए ईवीएम और वीवीपैट दोनों को एक साथ संयुक्त करके चुनाव कराया। तो टोटल कितने सीटों के लिए चुनाव हुआ तो पाँच सौ तिरालीस, तो यानी कि टोटल पाँच सौ तिरालीस सीटों के लिए ईवीएम और वीवीपैट यानी कि मशीन से आपको कह सकते हैं कि चुनाव कराया गया है। आगे बढ़ते हैं आज के तेरह नंबर क्वेश्चन पे। तेरह ये है कि लोकसभा का आम चुनाव लड़ने के लिए आपकी उम्र कितने वर्ष यानी कि पूरे होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आप सोचते हैं यार कि अपने क्षेत्र से हम सांसद बन जाए तो आपकी कितनी एज हो कि आप यानी कम से कम आपके पास कितनी एज यानी कि पूरी हो जाए कि जिससे आप इलेक्शन लड़ सकते हैं। तीस वर्ष, इक्कीस वर्ष, चौबीस वर्ष या पच्चीस वर्ष, तो आपकी एज कह सकते हैं कि मिनिमम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। जैसे आप सोच सकते हैं कि लोकसभा का चुनाव लड़ लिया जाए आपकी बार, तो आपकी एज पच्चीस साल होनी चाहिए, ये आपके यानी कि न्यूनतम। और भारतीय होना आपको भाई अनिवार्य है, यानी कि आप भारतीय भी हो, पच्चीस साल का एज हो, पागल और दिवालिया ना हो। पागल और दिवालिया का मतलब क्या होगा, यानी कि आपको कहीं से सर्टिफिकेट ना मिला हो कि यार अस्पताल से कि आप तो पागल हो, कह सकते हैं इस तरह से। और आपके ऊपर कोई ऐसा देशद्रोह ना हो कि जिससे आप लड़ सके, लेकिन भाई अफवाह तो आपको देख ही रहे हैं कि किस तरह से चल ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं, चलिएगा। आगे बढ़ते हैं आज के चौदह नंबर क्वेश्चन पे। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि लोकसभा का एक सदस्य कितने मतदाता का प्रतिनिधित्व वह लोकसभा में करता है? पाँच लाख, आठ लाख, दस लाख, ग्यारह लाख। यानी कि जैसे आप मान लीजिए एक सांसद को चुनते हैं, अपने क्षेत्र का जिसको सांसद को चुनते हैं, वो कितने लोगों का प्रतिनिधित्व लोकसभा में करते हैं, यानी कितने लोगों का मालिक होता है, ये आपको समझना होगा। पाँच लाख, आठ लाख, दस लाख या ग्यारह लाख, तो वह दस लाख लोगों, यानी कि ऐसा कह सकते हैं कि दस लाख लोगों की जहाँ पे जनसंख्या होती है वहाँ से एक यानी कि सांसद चुना जाता है, ये आप समझ सकते हैं। ठीक है, अच्छे सब समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं आज के पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन ये कि सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किस स्थान से चुनाव लड़ रहे हैं? होता ना कि भाई प्रधानमंत्री जी यहाँ से लड़ रहे हैं, यानी कि राहुल गांधी जी यहाँ से लड़ रहे हैं, तो जो फेमस लोग होते हैं कह सकते हैं उनका यानी कि सीट आपको पता होना कि कहाँ से लड़ रहे हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। गांधीनगर, इलाहाबाद, बनारस या अमेठी, तो इसका जो सही होगा वो बनारस से कह सकते हैं या वाराणसी से कह सकते हैं, वहाँ से आपके प्रधानमंत्री जी पिछली बार कह सकते हैं कि दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार चौदह में भी वहाँ से लड़े थे और 2019 में भी वहीं से लड़ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं आज के सोलह नंबर क्वेश्चन पे। सोलह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन है कि वर्तमान कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी जी इस बार किस स्थान से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं? यानी कि जो आपका कांग्रेस पार्टी है जिसका स्थापना उन्नीस यानी कि अठारह सौ पचासी में आपको पता है, यानी कि अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी हुआ था, उसके अध्यक्ष राहुल गांधी जी वर्तमान में है। ये किस स्थान से, जैसे मोदी जी को अभी हमने बताया कि ये आपका बनारस से लड़ रहे हैं, उसी तरह से राहुल गांधी जी कहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं? अमेठी, वायनाड, बनारस या अमेठी और वायनाड। तो ये इसका जो आंसर होगा लास्ट वाला सही होगा, यानी कि अमेठी से भी चुनाव लड़ रहे हैं और वायनाड। देखिए लोकसभा का जो सदस्य होता है वो एक साथ कई स्थानों से, दो से चार बार, दो से चार चार स्थानों से वो चुनाव लड़ सकता है, उससे कोई दिक्कत लेकिन हाँ, जब चुनाव जीत जाता है तो उसको सिर्फ एक ही सीट उसके पास रहता है और बाकी सीटों को उसको यानी कह सकते हैं इस्तीफा देना पड़ता है। जैसे मान लीजिए, अगर मान लीजिए राहुल गांधी जी दोनों जगह से जीत जाए, अमेठी से भी जीत जाए और वायनाड, अमेठी तो आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है और वायनाड आपका यानी कि केरल से पड़ता है, ये आपको पता होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कह सकते हैं। देखिए तो इनको यानी कि कह सकते हैं अमेठी का पद रखना होगा या तो वायनाड से एक ही जगह का रखना होगा, उसके बाद वहां पे उपचुनाव होगा। तो ये बात की बात होती है, उससे कोई दिक्कत नहीं आपके लिए। आगे बढ़ते हैं आज के सत्रह नंबर क्वेश्चन पे। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि इस बार लोकसभा में चुनाव आयोग कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया? जैसे आपको होता है ना कि कोई धांधलेबाजी या आपको कोई धमका रहा है या आपको पैसा दे रहा है कि भैया हमको हम पैसा ले लो वोट हमके दे दो। ऐसी कोई भी समस्या या किसी भी तरह से समस्याएं हो तो आप उसमें यानी कह सकते हैं कि उनको सूचित कर सकते हैं चुनाव आयोग, और उसके बाद वो कार्रवाई। तो कौन सा हेल्पलाइन नंबर इस बार जारी किया गया, आपको उसका नंबर बताओ, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचास, दो हज़ार उन्नीस या पच्चीस पच्चीस। तो इसका जो आंसर होगा यानी कह सकते हैं कि 1950 नंबर ये आप मोबाइल से डायल करेंगे 1950 में, आप बता सकते हैं कि यहाँ पे यानी कि कह सकते हैं कि धांधलेबाजी या किसी भी तरह से कुछ भी प्रॉब्लम हो, यहाँ पे ज़बरदस्ती काम हो रहा है, तो इस तरह से आप उस पर कार्रवाई हो सकता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन ये था। आगे बढ़ते हैं अट्ठारह नंबर क्वेश्चन पे। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय निर्वाचन आयोग मतदाता को जागरूक करने के लिए किस दिन मतदाता जागरूकता दिवस मनाता है? 26 जनवरी, 24 जनवरी, 25 जनवरी या 8 मार्च। तो प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को कह सकते हैं कि यानी कि मतदाता जागरूकता दिवस मनाया जाता है। देखते होंगे कि आपके स्कूल में भी मतदाता जागरूकता के लिए यानी कि एक प्रोग्राम रखा जाता है, यानी कि उस दिन आपको यानी जागरूक किया जाता है कि अपने वोट की पहचान, यानी कह सकते हैं कि जितने भी भारत में आपको एक आदमी को यानी कि एक आम आदमी को कह सकते हैं अधिकार मिला, वो सबसे बड़ा आपका क्या है, वोट देने का अधिकार है कह सकते हैं। तो इस दिन आप ना चूके, यानी कि जिस दिन आपके क्षेत्र में चुनाव हो कह सकते हैं, उस दिन आप वोट डालने यानी कि डालने जरूर जाए कह सकते हैं। तो 25 जनवरी और कब से यानी कि ये मनाना जाए कह सकते हैं जारी किया गया, तो 25 जनवरी 2011 से हुआ, यानी कि उस समय आपके प्रतिभा सिंह पाटिल जी यानी कि राष्ट्रपति थे, उनके द्वारा ये शुरुआत किया गया था। तो कह सकते हैं कि प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को मतदाता जागरूकता दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन यानी कि 19 नंबर के क्वेश्चन है कि वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव का विषय क्या है, यानी कि होता है ना कि हर हर साल जहां पे चुनाव होता है उसका एक थीम रखा जाता है कि इसी के ऊपर आपको यानी कि मेन आपको फोकस करना होगा। अपने मत का स्वयं प्रयोग करें, नोटा के जानकारी प्रदान करें। नोटा का मतलब क्या होगा, नन ऑफ the above, यानी कि इनमें से कोई हमको पसंद ही नहीं है। होता ना यार ये भी धोखेबाज है, ये भी हमको पिछले बार यानी कि जीता था, कुछ भी हमारे क्षेत्र में काम नहीं किया था, ये तो एकदम चोरी है कैसे थे। इस तरह से आपके मन में आता होगा यार प्रत्याशी इस तरह से हम इसको वोट ही नहीं किसी को नहीं देंगे। तो आप क्या करते हैं, लास्ट में आप नोटा दबाते हैं। अगर नोटा के बारे में भी आपको जानकारी चाहिए, आपके KLD CLSSES के प्ले लिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे आप जैसे वहाँ पे लिखेंगे महत्वपूर्ण जानकारी, वहाँ पे आपको देखेंगे प्ले लिस्ट में नोटा के बारे में भी, जैसे हमने यानी कि आदर्श आचार संहिता के बारे में वीडियो बनाया, उसी तरह से नोटा के बारे में भी आपको वीडियो मिल जाएगा। तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि नोटा क्या होता है। लेकिन आपको मैं फुल फॉर्म बता दिया कि नन ऑफ the above, यानी कि इनमें से कोई प्रत्याशी हमको पसंद ही नहीं है। और आपका तीसरा जो दिया, कोई मतदाता मतदान से छूट ना पाए या उपरोक्त। क्वेश्चन ये था कि वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव का विषय क्या है। इसका जो सही होगा यानी कह सकते हैं कि ला जो आपका सी दिया है, कोई मतदाता मतदान से छूटने ना पाए, यानी कि सभी को मतदान करने का अवसर दिया जाए, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे छोटा हो बड़ा हो, कोई किसी कास्ट का उससे मतलब नहीं है, सभी को मतदान का अवसर दिया जाए। अब आते हैं थोड़ा सा संविधान के सापेक्ष से देखा जाता है। क्वेश्चन ये कि 20 नंबर का, मतदान करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रदान किया गया, यानी कि संविधान का कौन सा ऐसा आर्टिकल या अनुच्छेद है जिसमें आपको ये बताया गया है, यानी कि ये कहा गया है कि आप यानी कि वोट देने का अधिकार दिया गया है। अगर कोई आपके हनन करता है, रोकता है कि नहीं तुम यानी कि एससी हो, एसटी हो, या तुम्हारे पास पैसा नहीं अधिक है या कम है तो तुम वोट नहीं दे सकते हो, तो उसके खिलाफ ये केस कर सकता है। तो किस अनुच्छेद के तहत यानी कि ये कहा गया कि आप वोट दे सकते हो, अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 325, अनुच्छेद 326, अनुच्छेद 323। तो यानी कह सकते हैं कि अनुच्छेद 326 के तहत यानी कि आपको वोट देने का अधिकार दिया गया। आप जिसको चाहते हो, यानी कि अपने हिसाब से जिसको चाहते हो, किसी के दबाव में या किसी के प्रेशर में नहीं आके आप जिसको चाहते हो उसको वोट दे सकते हो।
तो ये था हमारा 20 नंबर का। आगे बढ़ते हैं आज के 21 नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत मतदान मतदान करने की उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी। जैसे देखिए अगर बात किया जाए यानी कि 1988 से यानी कि उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी की मैं बात करूँ, उन्नीस सौ नवासी से पहले की बात करूँ तो वहाँ पे जो वोट देने की एज थी पहले वो 21 वर्ष थी। तो उस समय यानी कि राजीव गांधी जी कह सकते थे आपके भाई थे, यानी कि उनका कार्यकाल था, उन्होंने यानी कि इसको घटा के 21 वर्ष, जैसे अब आज हमारा क्या है, हमारा 18 साल हमने वोट दे दिया, लेकिन अगर हमारा पहले क्या हो, अगर 21 साल एज होता तब हम वोट देते हैं, तो उसको घटा के कह सकते हैं युवाओं को आगे लाने के लिए उन्होंने 21 वर्ष से घटा के 18 वर्ष कर दिया। तो ये कह सकते हैं किस संविधान के संशोधन के तहत हुआ, ये आपको बताना है। बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, एक सौ एकवां संविधान संशोधन या इकसठवां संविधान संशोधन। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो लास्ट जो होगा कह सकते हैं कि डी अगर कह सकते हैं ए बी सी डी में, तो वो सही होगा। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में इसको यानी कि संशोधित किया गया था कि यानी कि जो व्यक्ति पहले 21 साल पे वोट देता था अब वो 18 साल की उम्र में भी वोट दे सकता है, कह सकते हैं। ये मिनिमम एज है, कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आज के 22 नंबर क्वेश्चन पे। 22 नंबर क्वेश्चन ये है कि भारत देश का पहला वाटर पार्क किस देश में बनाया, यानी कि किस शहर में बनाया गया है? कानपुर, गुरुग्राम, गांधीनगर या वाराणसी। ये समझते हैं पहले वाटर पार्क क्या है। जैसे आप कहीं पे जाते होंगे यार, होता ना बगीचा या पार्क कह सकते हैं, वहाँ पे घूमते होंगे या प्रदर्शनी लगता है तो अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में देखते हैं। इसी तरह से अगर आप यानी कह सकते हैं कि इसका जो आंसर मैं बता देता हूँ, गुरुग्राम, यानी कि गुरुग्राम जो आपका हरियाणा में पड़ता है, कह सकते हैं दिल्ली से सटा हुआ क्षेत्र है, वहाँ पर आप जाएंगे तो वहाँ पर ये बताया जाएगा कि वो यानी कि वोट देने की शुरुआत कब से की गई और क्या क्या है, कैसे वोट दें, क्या अधिकार होता है, किसके दबाव में, सारे चीज़ के बारे में वोट से रिलेटेड यानी कि अपने बारे में, मतदान के बारे में जो भी आपको चाहिए, ईवीएम की शुरुआत, वीवीपैट की शुरुआत क्यों आई, क्या कारण था, सारे चीज़ के बारे में आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो कहाँ पे बना है? गुरुग्राम में। ये देश का यानी कि भारत देश का पहला वहाँ पे बना है। चलिए आगे बढ़ते हैं आज के तेईस नंबर क्वेश्चन पे। तेईस नंबर क्वेश्चन ये है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा सदन का गठन किया गया। जैसे आपका लोकसभा का चुनाव हो रहा है तो संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बात किया गया कि लोकसभा का गठन इतने लोगों के यानी कि इतने सदस्य होंगे। अनुच्छेद 80, अनुच्छेद इक्यासी, अनुच्छेद बयासी, अनुच्छेद सेवेंटी नाइन कैसे उन्यासी कह सकते हैं। तो अनुच्छेद इक्यासी के तहत यानी कि संविधान के यानी कि अनुच्छेद कह सकते हैं अनुच्छेद इक्यासी के तहत लोकसभा का गठन किया गया है। अब लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो 500 यानी कि बावन हो सकते हैं। तो इस समय आपके कह सकते हैं कि पाँच सौ तिरालीस सदस्यों का चुनाव हो रहा और दो सदस्यों का यानी कि जो राष्ट्रपति होता है यानी कि एंग्लो इंडियन का चुनाव करता है, और जो बाकी सीटें यानी कि पाँच सौ तिरालीस प्लस दो पाँच सौ पैंतालीस और सात सीटें इस समय यानी कि वर्तमान में खाली हैं, वहाँ पे कोई चुनाव यानी कह सकते हैं रिजर्व के रूप में रखा गया, अभी कहीं पे वो ऐसा नहीं है कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आज के चौबीस नंबर क्वेश्चन पे। ये आपके थोड़ा सा लगेगा हाँ यार अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक आदर्श आचार संहिता नियम का उल्लंघन हुआ? बिहार, उत्तर प्रदेश, केरल, पश्चिम बंगाल। इसका जो सही होगा यानी कह सकते हैं उत्तर प्रदेश जो राज्य है कह सकते हैं वहां पे सबसे अधिक आदर्श आचार संहिता नियम का उल्लंघन हुआ है। जैसे आपको पता हो कि यानी कि आदित्यनाथ योगी जी जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनके ऊपर यानी कि कह सकते हैं कि प्रतिबंध लगाया था कि इतने इतने देर तक यानी इतने घंटे तक आप प्रचार नहीं कर सकते, आजम खां के ऊपर लगा था, इस तरह से मेनका गांधी जी के ऊपर लगा था, सबके ऊपर कह सकते हैं कि लगभग यानी कि उत्तर प्रदेश में ऐसे मामले मायावती जी के भी ऊपर लगा था कह सकते हैं। तो ये यानी कि आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन किए, इसलिए यहाँ पे सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में ऐसे केस आए। लास्ट में बढ़ते हैं, आज का जो हमारा पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि भारत देश का वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, यानी कि जो इस चुनाव को सारा कराता है, चाहे लोकसभा हो, चाहे राज्यसभा हो, चाहे विधानसभा हो, चाहे राष्ट्रपति का हो, चाहे यानी कह सकते हैं कि उपराष्ट्रपति किसी का चुनाव वो ही कराता है। तो इस समय मुख्य यानी कि चुनाव आयुक्त कौन है, नसीम जैदी, सुनील अरोरा, दीपक मिश्रा या रंजन गोगोई। तो इस समय अगर बात किया जाए वर्तमान में तो आपके सुनील अरोरा जी यानी कि मुख्य यानी कि कह सकते हैं चुनाव आयुक्त हैं। इनके नीचे दो लोग काम करते हैं, यानी कि कह सकते हैं ये जो आपका पूरा पैनल है ये तीन लोगों का समिति है, तो ये पूरे चुनाव के काम कराते हैं। तो ये थे हमारे कह सकते हैं कि आज यानी कह सकते हैं कि 2019 के लोकसभा के चुनाव के 25 यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर करिए जो किसी कंपटीशन के एसएससी, रेलवे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उनके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। और किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और कुछ भी आपको इसके अलावा कुछ अगर छोटा हो तो आपको पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर। तो इसी तरह से आप KLD CLASSES में बने रहिए। KLD CLASSES में बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES।